नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं फिर आपको एक कोल्हापुर के खेत में आया हुआ हूँ, जो कि बहुत बड़ा कॉमर्शियल ये प्लॉट है। थोड़ा सा 2500 स्क्वायर फीट के ऊपर है ये। आपका ये थोड़ा हिली एरिया है, आप देखेंगे पास में जितना देखिए पूरा हिल टाइप का दिखाई देगा। और यहाँ पर कल्टीवेशन हो रहा है, तो आपको दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ की पहले देखिए मिट्टी, ये जो मिट्टी आपके सामने है बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी है। ये साफ मालूम पड़ रहा है कि मिट्टी कितनी मेंटेन है। और इसमें जो प्लांटेशन हुआ है ये आपके यहाँ सामने जो यहाँ लोकल केसरिया आम बोलते हैं, ये देखिए आपका केसरिया आम लगा हुआ है। लेकिन इसमें कुछ आमों में डिसीज़ आ रही है, तो इसीलिए आप नीचे देखेंगे काफ़ी नीचे पड़े हुए हैं। तो इसमें मेन क्या है कि जब ये आम लगा और इसमें जो डिसीज़ आ रही है, इसमें इन प्लांट के ऊपर, क्योंकि प्लांट मजबूत हो चुका है, इस पे हंड्रेड परसेंट हमारा पत्तियों का अर्क स्प्रे होना चाहिए। और ये यहाँ पे जो है इसको स्प्रे नहीं किया गया है, तो उसी रीजन से ये आपको बीमारी दे, तो वरना ये नेचुरल तरीके से ये आपके आम आ, कर पर जाते। केसरिया वैरायटी यहाँ की बहुत अच्छी वैरायटी है और आप देख सकते हैं कि प्लांट प्लांट की हेल्थ सही है, सॉइल आपकी सही है, सिर्फ बीमारी आ रही है। बीमारी आने का रीज़न है कि इसी के ऊपर आप हमेशा हंड्रेड परसेंट स्प्रे करें। पीछे आप देखें दूसरी वैरायटी लगी हुई है, इस पर भी देखिए आप, नीचे आप देखें वो प्लांट पेड़ फल गिरे हुए हैं, वो भी नीचे आपके आम मैंगोस नीचे गिरे हुए दिखाई देंगे, उसको भी क्लोज़अप आप देख सकते हैं। तो ये भी सफ़र कर रहा, तो ये एक तरह से जो स्प्रे ना करने से लॉसेस ज़्यादा हो रहे हैं, क्योंकि ऑर्गेनिक फॉर्म है और कोई रेमेडीज़ नहीं है। थोड़ा ना दस पत्ती इन्होंने किया है, लेकिन दस पत्ती वगैरह इसमें नहीं काम आती। इसमें स्पेसिफिक कंसंट्रेशन बढ़ा के जो मैं वीडियो अभी आजकल डाल रहा हूँ वो उसी का हंड्रेड परसेंट यूज़ करना चाहिए। देखिए सामने कितनी ये पड़े हुए हैं, ये पूरा आपका बीमारी युक्त अपने आप गिर चुके हैं। अब ये देखिए इधर मिट्टी कितनी सही मिट्टी है, इसमें फिर बिल्कुल बढ़िया मिट्टी, इसमें धनिया की खेती की जा रही है। उधर सामने अगर देखें तो हर तरह की यहाँ सब्जी उगाई जा रही है। आप पूरा देख सकते हैं। इस साइड अगर आए आप, ये पूरा सिस्टम जो है इन्होंने ड्रिप इरिगेशन से किया हुआ है। या आप देखिए, ये सब ड्रिप इरिगेशन किया गया है। ये नोज़ल है जहाँ से आप ये कंट्रोल करते हैं सब, और आपका पूरा का पूरा प्लॉट जो है इन्होंने 150 एकड़ लैंड आपका इससे इन्होंने कर रखा है। तो ये अच्छी एक फार्मिंग यहाँ करना, लैंड की कोई कमी नहीं है और ऑर्गेनिक तरीके से जो खेती की जा रही है, इसमें एक लाख लीटर का इन्होंने पानी का टैंक बनाया हुआ है और जहाँ से पानी ये सारे इरिगेशन के लिए यूज़ करते हैं, तो वहीं पर जो है आपको वेस्ट डिकम्पोज़र बना के, कोई 150 एकड़ लैंड है तो 150 एकड़ लैंड में कम से कम हर वक्त आपका जो है एक एकड़ के हिसाब से, जैसे मैंने बताया है, तीन हज़ार लीटर पानी जाना चाहिए शुरू में, बाद में एक हज़ार लीटर भी आप कर सकते हैं। तो 150 आपका एकड़ है तो 150 आपका थाउजेंड आपका पानी जाना चाहिए, जो कि इसमें वेस्ट डिकम्पोजर जब जाएगा तो आप इसमें बिल्कुल चेंजेस देखते हैं, क्योंकि इन्होंने इसको रिस्ट्रिक्ट कर रखा है, इतना ज़्यादा इसको यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो उसका रिजल्ट ये है कि वेरिएशन है, हालांकि ज़मीन अच्छी हो गई है, सब कुछ इसमें अच्छा है, लेकिन बीमारी और आपका जो मॉइस्चर, जो जब जब मिट्टी के अंदर मॉइस्चर रिटेंशन होता है, जो वाटर होल्डिंग होती है, वो इसमें कम है। तो पानी का जो है रिक्वायरमेंट ये बता रहा है कि पानी के उसमें चाहिए। और तो ये लार्ज स्केल में करने के लिए ज़रूरी है कि आप जितनी डोज़ है माइक्रोन्यूट्रिएंट की डोज़, आपके पत्थरों के पत्थरों का स्प्रे, मैंने पहले बताया कि जब बड़े बड़े प्लांट हो जाते हैं, ये ऑलरेडी सात आठ साल के प्लांट हैं, इनको ऊपर हंड्रेड परसेंट स्प्रे करना चाहिए। अगर वेस्ट डिकम्पोजर दस बारह दिन का पुराना है, अगर आपके पास तीस चालीस दिन से ऊपर है तो उसमें वन इस टू करने, वन इस टू बना के स्प्रे करना चाहिए। माइक्रोन्यूट्रिएंट, स्टोन एलिमेंट सारे जब आप स्प्रे करेंगे तो ये पूरे का पूरा इसका आप।
हाँ? जाय सबाई। जाती सबाई।
ना हे टाकलंस का रे? हे टाकीतलं हे टाकलंस का? अनेकदा टाक अनेकदा टाक.
तर पाण्यासंग की नाही तर प्रत्येकी ह्याला एक एक वाटी गेली एवढं हे घातले. आता उद्या पाणी सोडताना जरा जरा घाल.